हलो स्वागत आपका फिर से में चैनल पे और हाँ आज भी आप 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 मेशा की तरह एक और नया गान है यूकुलेले पबजानी के लिए सीखने वाले हो और आज की गाने का नाम है तुसे नैना संते बदे खोई है कोई मैंनं जान गवाई मैंने तजी को पसाया है तरगन में समाबरे है तुस सब्सकर काने से पहले आपका यूकुलेले तून होना जएके तो ज़य let it कर लो युकुलेली जब आपको युकुलेले टुण हो चुका हो उसके बाद कॉर्ट सीखते हैं इस काने में सिफ तीन कॉर्ट सिउज होंगे जो कि हैं कर में कर दों हैं इस कानी में कर रहे हो अगर चाहोँ तो हायर स्केल पे स्टान और खवर करने के लिए और मीचे वाली फ्रिट में भी क्रासकते हो नहीं तो अगर अगर आप लोड़ Rabbit तो आप 1st, 2nd या फिर केपो नहीं भी लिगा सकते हो, according to your voice range. तो केपो लिगाने के बाद जो कोड्स हैं, उनकी पोजिशन नीजे की तरफ शिफ्ट हो जाएगी. यह C chord होगा, यह A minor chord, और यह F chord. अगर आपको यह थीनो कोड्स पहले से बजाने आते हैं, तो well and good, क्योंकि अभी मैं आपको यह सिखाने वाली हूँ कि आप एके chord को अच्छे से कैसे बजा सकते हो, अगर आपको पहले से बजाने नहीं आते हैं, तो आप यह पार्ट अच्छे से देखना है. तो सबसे पेला chord है C chord, उसके लिए आपको अपनी 3rd finger को 1, 2, 3. 3rd finger को नीचे से 1st string के 1, 2, 3. थर्ड फ्रेट पर रखना है, यह C chord. तो अगर एक चीज आपने नोटिस की हो, कि वैसे तो 1st fret यह होता है, 2nd होता है, तो 3rd fret यह वाला होता है, लेकिन क्योंकि मैंने यहां पे कैपो लगाया है, इसलिए हमारा 1st fret, जो है वो कैपो के नीचे वाला 1st fret है, वो 1st fret count होगा, तो 2nd यह और 3rd यह हो जाएगा, इसलिए C chord की position यह होगी. ऐसे ही A minor chord के लिए आपको अपनी 2nd finger को 4th string और 2nd fret पर रखना है. आपको A minor की position को ऐसे ही पकड़के रखना है और जो अपनी 1st finger है उसे 2nd string 1st fret पर रखना है. बस इतने आसान से 3 chords हो चुके पूरे, अब अगले चीज है strumming pattern. मैं जो इस काने में आपको strumming pattern सिखाने वाली हूँ, वो कोई एक strumming pattern नहीं है, दो strumming patterns है और एक finger picking pattern है. तो अगर आपको वो तीनों सीख जाओ, आपशानी से और तीनों अच्हे लग रहे हो तो आप अपनी गाने में भी मेरी तरह तीनों ही अप्लाय कर सकते हो. कि एपको कोई एक अच्छा लग रगा हो, तो आप पूरे सॉंग में कोई भी एक चुन के पूरे एक को भी 橋 में पूरे सॉंग में अप्लाय कर सकते हो जरूरी नहीं है कि आप मेरी तरह ही इदर उधर उन्हें जॉबल करो एक strumming pattern भी पूरे song में follow किया जा सकता है जो finger picking pattern मैं इस गानी के साथ follow करने वाली हूं वो है 4, 2, 1, 3, 1 जो ये numbers मैंने बोले हैं वो है strings की number आपको पता होगा कि जो strings का order है वो नीचे से उपर की तरफ 1, 2, 1, 2, 3, 4 होता है तो 4, 3, 1, 2, 1 का मतलब है सबसे पहले 4 string, फिर 2nd string, फिर 4 string, फिर 3rd string, फिर 4 string और उसका भी हलकी सी rhythm ऐसे रहेगी 4, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 3, 1 आप अलग-अलग fingers, अलग-अलग string को assign कर सकते हो तो से क्या होगा कि एक ही फिंगर को सारे काम करने पड़ेगी न, अगर तो मुश्किल होगी अगर आप अलग-अलग fingers को अलग-अलग strings दे दोगी तो easy हो जाएगा मैं अपने fingers की position को सिस्तरे रखी है धम मेरा है fourth string पे जो index finger है वो है second string पे और middle finger है first string पे और जब मैं pluck कर रही हूं तो देहां से देखना इस तरीके से second strumming pattern है down down up इसमें first down stroke, second down stroke और third up stroke easy, third strumming pattern है down down up down down up down down up down वो कुछ इस तरह होगा down down up down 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 up down इसको आप अलग-अलग parts में divide करके सीख सकते हो first आप पहला down strum अलग रख लो और जो बाकी down up down down up down दो parts है वो अलग तो सबसे पहले आप down down तो आता ही होगा down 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 simple down strum है उसके बाब जो down up down है उसमें है पहले down stroke फिर up stroke फिर down stroke और जो third part है वो भी same ये second वाला ही repeat होगा down stroke up stroke down stroke तो इन सबको जब हम merge करेंगे तो ये कुछ ऐसा लगीगा down down up down down up down तो इस गाने का सबसे पहला part है इंट्रो इंट्रो में finger plucking pattern यूज होगा और हर एक कॉर्ड पे दो बार ये finger plucking pattern apply होगा for example C F C F अगला पाठ लगाने का प्री कोरस प्री कोरस में strumming pattern change होगा down down up down down up down ये वाला strumming pattern apply होगा और हर एक कॉर्ड पे एक बार ये strumming pattern apply होगा for example C chord down down up down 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 up down F down down up down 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 up down C down down up down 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 up down F D down up down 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 up down third part है कोरस कोरस में भी same strumming pattern होगा और इसी तरीके से एक बार strumming pattern हर एक कॉर्ड पे यूज होगा तो इसके अगला चो पार्ट है अब वर्स है वो और वर्स में strumming pattern change होगा उसमें लागे का down down up पाला strumming pattern और हर एक कॉर्ड पे चार बारी strumming pattern अपड़ा होगा वो किस तरह है ऐसे है पहले सी कॉर्ड यूज है अब ऑफ यूज हम पाला मपड़ यूज हिसी क्वर्स है उसमें बी same strumming pattern और फाई पाला थो पाला होगा हूंग का आ यूज हो परी होगा है इसी तरह यूज है किस पार्ट में कौन से स्टर्मिंग पैटन और कितने बार अपला होगा तो अगली चीज हम करते हैं वो है पूरा गाना कवर करना तो पूरा गाना में सबसे पहले आपको सिंगल दाउं स्ट्रम्स के साथ कवर करके बताऊंगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से कौर्ट प्रोग्रेशन चल रहा है गाने के साथ और उसके बाद मैं स्ट्रॉमिंग पैटन के साथ पूरा गाना कवर करके बताऊंगी तो पहले सिंगल स्ट्रम्स के साथ आप चाहो तो साथ में प्ले भी कर सकते हो क्योंकि कॉर्स और लिरिक्स वगरा सब कुछ स्क्रीन पे डिस्प्ले होने वाली है इस लम्हे को रोकलूं या मैं खुद को इसमें जोक दूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं इस लम्हे में कुछ भी जानू ना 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 लागे तो से ना जब से मिले बन गए सिलसले तो से ना जब से मिले उसद बुद खोई है खोई मैंने जान गवाई गवाई मैंने तुझे को बसाया है धरकन में साबरे उसद बुद खोई है खोई मैंने जान गवाई गवाई मैंने तुझे को बसाया है धरकन में साबरे तो से नाना जब से मिले तो से नाना जब से मिले बन गए सेल सेले तो से नाना जब से मिले खुद को खोकर तुछ को पाया इस तरह से मुझे को जीना आया खुद को खोकर तुछ को पाया इस तरह से मुझे को जीना आया तेरे लगन में सब है गवाया इस तरह से मुझे को जीना आया तेरे हसी मेरे खुशी मेरे खुशी तो ही तो से नाना जब से मिले तो से नाना जब से मिले बने गए सिल से ले तो से नाना जब से मिले तो से नाना जब से मिले तो यहाँ सिंगर लाँ स्ट्रॉम्स के साथ अब नेक्स चीज़ हम करेंगे स्ट्रॉम्स के साथ इस लमहे को रोक लूँ या मैं खुद को इसमें जोक दूँ क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ इस लमहे में कुछ भी जानू ना नैना नैना लागी तो से नैना जब से मिले बन गए सिलसले तो से नैना जब से मिले असंद बुद कोई है कोई मैंनी अजान गवाई गवाई मैंनी मैं तुझे को बसाया है दड़कन में साबरे तो से नैना जब से मिले तो से नैना जब से मिले बन गए सिलसले तो से नैना जब से मिले खुद को खोकर तुछ को पाया इस तरह से मुझे को जीना आया तेरी हसी तो से नैना जब खोकर तुझे को पाया इस तरह से मुझे को जीना आया तेरी लगन में सब हैं गवाया इस तरह से मुझे को जीना आया तेरी हसी मेरे खुशी तो ही तो से नैना जब से मिले तो से नैना जब से मिले बन गए शिल से ले तो से नैना जब से मिले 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 झाल झाल